गर्मी के मौसम में सूरज की तपती तपाती गर्मी जहां तापन 45 डिग्री सेलसेस रहा था अब 8-12 डिग्री सेलसेस की गिरावट दर्च हुई है गर्मी से लोग परेशान थे अचानक मौसम ने करवेट ली सुमबार सुबर 6 बजे काला अंधेरा चागया और तेज तुफानी आंधी शुरू हो गए पूरे दिन धूल उड़ती रही शाम 7 बजे रामगट शहर में अचानक तेज अंधर तुफान के साथ ओले गिरे और ते साइकलोन बना था इसके नीचे अंटि साइकलोन जनरेट हुआ इसे हवा की दिशा एकदम बदली और तेज अंधर में तबदील हो गए इसे देरा थंडर स्टॉम अक्टिविटी शुरू हुई इसमें सतर से पिचितर किलोमेटर प्रति घंटा की रफ्तार से आधी चली शहर में ताजा मामला सामने यह आया कि यहां वाड नंबर 35 में लगे BSNL टावर जो कि तेज तुफान की हवा से नीचे की और मुर गया गनिमत रही कि जानमाल का कोई नुकसा नहीं हुआ पर रहने वाली लोगों का और वाड पार्श्रत का यह कहना है कि यह टावर दस बा तुफान की वज़े से पूरा आधा मुड गया है और आसपास रहे रहे लोग जन हानी होने से बची है माल हारी पूरी हुई है और आप देख सकते हैं यहां पे नीचे पशूओं को भी बांदा जाता है जो पशूओं को रात को अप घरवालों ने अंदर बांद लिया यह यहां पर जो हानी हुई है आज हम देख सकते हैं इसका जिम्मधार को है आएं बात करते हैं कि वरड पार सद से अपका जो यह वर्ड है इसमें जो स्किति बनी है अज इसकी जिम्मधारी वगरा कोन ले गा यह वार नंबर 35 में जो बनाया गया था 10 से 12 साल पहले यह टावर इसके अलावा यहां पर बहुत सारी दिक्कत इससे पहले भी आई है जैसे कई बार वाड के जो आपके बुली टाइप के जो लड़के होते हैं यहां पर कोई एक अच्छा सरंग सकना होने की वज़े से इसका देखवाल नहीं होने की वज़े से यह कुछ परेशानी है इसके अब जो परेशानी आई है वो बड़ी परेशानी के रूप में यहां पर वाड के ज Donate辦法 यहीं पर रहते हैं उन्हसी नहीं के यह ही जुद यह यह पर इस वाल में कि समाज को ह Śुर की महिमाई इस तरफ हुए उनके जो मकानों कि रावास उसके ओपर नहीं गिडरने से यह कुछ आनि होने से बच गया है लेकिन माल हानी फिर भी हम लोग नहीं बचा वाइब यह से समख्या है इसके ओपर द्यान करने की जरूरत है